Hello guys, welcome to our YouTube channel the online education point. आज हम आपके लिए GK का एक सीरीज लेकर आए हैं जो Navy एंड Airforce दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है और इस सीरीज हमको एग्जाम तक कंटिन्यू रखेंगे। आप अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ए 30 दिसंबर को, बी 1 दिसंबर को, सी 28 नवंबर को, डी 29 नवंबर को। So the correct answer is, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी, यानी 1 दिसंबर को आपको एड्स दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है सेकेंड नंबर। सेकेंड नंबर में है, हाल ही में किस फिल्म को अक्सर ऑस्कर के लिए भारत के आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ए तन्हाजी, बी विकुंताक, सी जल्लीकट्टू, डी नटखट। तो जो आपका टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी जो जल्लीकट्टू है उसको ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया है। ठीक, सो टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर। थर्ड नंबर है, जो डचिंगम नेशनल पार्क है ये कहाँ है? आपको बताना है कि जो डचिंगम नेशनल पार्क है वो कहाँ है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है A Jammu Kashmir, B Assam, C Chennai, D Madhya Pradesh है। सो जो डचिंगम नेशनल पार्क है वो जम्मू कश्मीर में है। सो आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फोर्थ नंबर में Mouling national park. Mouling national park कहाँ है? ठीक, सो आपका ये फर्स्ट ऑप्शन में है जम्मू कश्मीर, सेकंड में असम, थर्ड में अरुणाचल प्रदेश या फोर्थ में मध्य प्रदेश। आपको बताना है कि जो मौलिंग नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है। तो जो फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी जो मौलिंग नेशनल पार्क है वो आपको अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर, राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? फिफ्थ नंबर में है, बताना है आपको कि राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है। ये हाल ही में मनाया गया है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ए 21 अप्रैल, बी 9 अप्रैल, सी 20 अप्रैल, डी 7 मार्च। तो आपको बताना है कि राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है। तो जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपको ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी 21 मार्च को राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस मनाया जाता है।
नेक्स्ट है सिक्स नंबर, ईरान के ईरान का गुप्तचर संस्था का नाम क्या है? जैसे इंडिया का रॉ है उसी तरह से बताना है कि ईरान का गुप्तचर संस्था है उसका नाम क्या है। आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ए अल मुखबरात, बी नाइचो, सी मोसाद या डी सावक। तो जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी जो ईरान का गुप्तचर संस्था है उसका नाम सावक है। ठीक, और बाकी सब भी देख लेते हैं ऑप्शन। जैस, जैसे ये अल मुखबरात ये आपका इराक का है, कहाँ का? इराक का। ठीक, इराक का जो गुप्तचर संस्था है उसका नाम क्या है? अल मुखबरात। ठीक, आपका सेकंड नंबर में है नाइचो। नाइचो कहाँ का है? तो जापान का। नाइचो कहाँ का है? जापान का। ठीक, नेक्स्ट है मोसाद, आप इसे नोट करते चलिए। मोसाद कहाँ का है? इजराइल का, इजराइल। ठीक, मोसाद कहाँ का है? इजराइल। और ये सबसे पावरफुल गुप्तचर संस्था है, आपको याद होना चाहिए कि इजराइल का जो गुप्तचर संस्था है सबसे पावरफुल गुप्तचर संस्था है। ठीक, नेक्स्ट है आपका, और आपका ये सिक्स जो सावक है वो ईरान का हो जाएगा। नेक्स्ट है सेवेंथ नंबर। सेवेंथ नंबर में है city of leather city of India किसे कहा जाता है? यानी इंडिया का जो लेदर सिटी है वो किस शहर को कहा जाता है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है जोधपुर, सेकंड में है असम, थर्ड में है कानपुर एंड फोर्थ में है भुवनेश्वर। तो जो आपको सेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, leather city of India Kanpur को कहा जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है डांस से, और Airforce या Navy डांस से एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो आपका एट नंबर में है कथक कहाँ का लोक नृत्य है? आपको बताना है कि कथक कहाँ का फोक डांस है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में है आपको केरल, सेकंड में असम, थर्ड में है आपका उत्तर प्रदेश एंड फोर्थ में है आपका चेन्नई। आपको बताना है कि जो कथक है वो कहाँ का लोक डांस है। तो जो एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी जो कथक है वो उत्तर प्रदेश का डांस है। ठीक, और आप लोग कमेंट करके बताइए कि केरल का जो लोक नृत्य है वो क्या है। ठीक, आपको कमेंट करके बताना है कि एट का जो लोक नृत्य का नाम केरल का नाम है वो आपको बता, बताना है। नेक्स्ट है नाइन्थ नंबर। नाइन्थ नंबर में है ई के पलानीस्वामी कहाँ के मुख्यमंत्री हैं?
मुख्यमंत्री का नाम है ई के पलानीस्वामी। आपको बताना है कि ये कहाँ के मुख्यमंत्री हैं। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है केरल, सेकंड में है असम, थर्ड में है उत्तर प्रदेश एंड फोर्थ में है तमिलनाडु। सो नाइन्थ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपको डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, जो ई के पलानीस्वामी है वो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं। ठीक, आपको बताना है कि असम के मुख्यमंत्री के नाम क्या है, मुख्यमंत्री और गवर्नर के। ठीक, आपको बताना है कि असम के मुख्यमंत्री और गवर्नर के कमेंट में, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर में है दक्षिण कोरिया का मुद्रा क्या है। आपको बताना है कि दक्षिण कोरिया का मुद्रा क्या है। आपके फर्स्ट ऑप्शन में है वन, सेकंड में है स्टर्लिंग, थर्ड में है यूरो एंड फोर्थ में है क्रोन। आपको बताना है कि दक्षिण कोरिया का मुद्रा क्या है। तो जो टेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपको ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया का मुद्रा है वन। ठीक, और यहाँ का राजधानी क्या है दक्षिण कोरिया का राजधानी, तो ये सियोल है। क्या है? सियोल। आप इसे नोट कर लीजिए, राजधानी कभी भी पूछ पूछ सकता है। ठीक, और जो बाकी ऑप्शन है इसे भी देख लेते हैं। तो आपको स्टर्लिंग, जो स्टर्लिंग है ये आपको किसी कंट्री के नाम के आगे पूछा पूछा जाता है। जैसे ब्रिटिश स्टर्लिंग कहाँ का मुद्रा है, तो आप बता सकते हैं कि ब्रिटिश का है, यानी यूके का है, इंग्लैंड का है। इस तरह से पूछता है। स्टर्लिंग किसी के नाम के आगे लगाता है, किसी कंट्री के नाम के आगे लगाता है। ठीक, नेक्स्ट है यूरो। यूरो है ये किस किस कंट्री का मुद्रा का नाम है, तो आपको बेल्जियम हो जाएगा, नोट कर लीजिए, बेल्जियम, बेल्जियम। जर्मनी हो जाएगा, जर्मनी हो जाएगा, इटली हो जाएगा, इटली हो जाएगा। ठीक, तो और बहुत सारे कंट्री है जो यूरो को आपका अपना एथी माने हैं, मुद्रा माने हैं। ठीक, नेक्स्ट है अब क्रोन। क्रोन कहाँ का है, तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि क्रोन कहाँ का है, और ये पिछले नेवी में पूछ चुका है कि क्रोन कहाँ का थी है, मुद्रा है। आपको इसे कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्रोन कहाँ का मुद्रा है। ठीक, हम इसे नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे, क्रोन कहाँ का मुद्रा है। नेक्स्ट है इलेवेंथ नंबर में नाडा, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है। आपको बताना है कि नाडा जो है इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है अक्षय कुमार, सेकंड में है आलिया भट्ट, थर्ड में है सुनील शेट्टी एंड फोर्थ में है नन, इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि जो नाडा है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। आप इसे भी नोट कर लीजिए कि जो नाडा का फुल फॉर्म होगा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, इसका ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है या कौन है? तो आपके फर्स्ट ऑप्शन में अक्षय कुमार, सेकंड में आलिया भट्ट, थर्ड में सुनील शेट्टी या फोर्थ में कोई नहीं। तो जो नाडा है इसके जो ब्रांड एम्बेसडर है ये सुनील शेट्टी को बनाया गया है। ठीक, तो आपका 11 का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ट्वेल्थ नंबर में बारहवां राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2020 कहां पर आरंभ हुआ? सॉरी फिफ्थ, बारहवां क्वेश्चन में है फिफ्थ, पांचवा राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2020 कहां पर आरंभ हुआ? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है हिमाचल प्रदेश, सेकंड में है लेह, थर्ड में है कुल्लू एंड फोर्थ में है नन, इनमें से कोई नहीं। तो जो ट्वेल्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी जो लेह लद्दाख है यहाँ पर fifth national ice hockey championship 2020 शुरू किया गया है। ठीक, और ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट थर्टींथ नंबर में है लाई हरओवा पर्व कहाँ से शुरू किया गया है? जो एक पर्व है जिसका नाम है लाई हरओवा, लाई हराओवा, ठीक, ये एक पर्व है जो कहाँ से शुरू किया गया है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है अगरतला, सेकंड में है जम्मू कश्मीर, थर्ड में है मणिपुर एंड फोर्थ में है केरल। तो जो आपका लाई हरौआ पर्व है वो अगरतला से शुरू किया गया है, यानी इसका प्रारंभ हुआ अगरतला से। ठीक, नेक्स्ट फोर्टीन्थ नंबर में है भारतीय पैरालंपिक समिति की नई अध्यक्ष कौन चुनी गई? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है रानी रामपाल, सेकंड में है वहीदा रहमान, थर्ड में है हिमा दास, फोर्थ में है दीपा मलिक। आपको बताना है इंडियन ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो जो आपके डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, 14 का डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, दीपा मलिक को बनाया गया है। ठीक, और ये पैरालंपिक है, ये एथलीट है और इनको यानी 5 फरवरी 2020 को इनको पैरा भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष चुनी गई थी, यानी बनाया गया था इनको। ठीक, आपका 14 का डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है फिफ्टींथ नंबर, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस यानी इंटरनेशनल लेबर डे कब मनाया जाता है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ए नंबर में सेवेंथ मई, बी नंबर में फर्स्ट अप्रैल, सी नंबर में फर्स्ट मई, डी नंबर में फर्स्ट जुलाई। एंड आपका फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी एक मई को अंतर्राष्ट्रीय लेबर दिवस मनाया जाता है, यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जाता है। ठीक, और इंटरनेशनल लेबर डे एक मई को मनाया जाता है। और जो international labour day inter, international labour union है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है आपको पता होना चाहिए। इसका हेडक्वार्टर, तो इसका हेडक्वार्टर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ठीक, नेक्स्ट है ड्यूस। ड्यूस निम्न में से किस खेल से संबंधित है? ड्यूस एक शब्द है जो बताना है कि किस खेल से संबंधित है। आपके फर्स्ट ऑप्शन में है गोल्फ, सेकंड में है टेनिस, थर्ड में है वॉलीबॉल, फोर्थ में है क्रिकेट। तो जो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी जो ड्यूस है वो टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर। सेवनटीन नंबर में है हिमाचल प्रदेश में लोकसभा सीटें कितनी है? आपके फर्स्ट ऑप्शन में है नाइन, सेकंड में है फोर, थर्ड में है थ्री एंड फोर्थ में है ट्वेल्व। आपको बताना है कि जो हिमाचल प्रदेश में लोकसभा सीट है वो कितनी है। तो जो आपका सेवनटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में चार लोकसभा सीट है। ठीक, अब हिमाचल प्रदेश आया है नाम, तो इसका कैपिटल देख लेते हैं। तो कैपिटल हो जाएगा शिमला, कैपिटल हो जाएगा शिमला। ठीक, अब यहाँ के सीएम कौन हो जाएंगे? यहाँ के सीएम का नाम नाम है जयराम ठाकुर। आप नोट कर लीजिए, श्री जयराम ठाकुर। ठीक, और गवर्न गवर्नर का नाम यानी राज्यपाल का नाम क्या है? भंडारू दत्तात्रेय। भंडारू दत्तात्रेय, आप इसे नोट कर लीजिए, भंडारू दत्तात्रेय। भंडारू दत्तात्रेय हिमाचल प्रदेश के गवर्नर के नाम है। ठीक, यहाँ के लोकसभा सीट चार हैं।
आपका 17 का बी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है किताब अल हिंद, जो किताब अल हिंद है इसके लेखक का नाम क्या है, यानी किताब अल हिंद के लेखक कौन है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है अलबरूनी, सेकंड में है इब्न बतूता, सेकंड में है, थर्ड में है अमीर खुसरो एंड फोर्थ में है नन ऑफ दीज, यानी नन, इनमें से कोई नहीं। तो जो 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका फर्स्ट नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी किताब अल हिंद, किताब अल हिंद के जो लेखक हैं वो आपको अलबरूनी है, उनका नाम अलबरूनी है, ठीक। और जो इब्न बतूता है इनका एक फेमस किताब है रिहला, रिहला, ठीक। आप ये भी नोट कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो 18 का जो बी नंबर ऑप्शन है इब्न बतूता, इनका नाम, इनका किताब एक फेमस किताब है रिहला, ठीक, ये भी नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है नाइनटीन्थ नंबर, खालसा पंथ के संस्थापक कौन है? जो खालसा पंथ है इनका संस्थापक का नाम क्या है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है गुरु नानक, सेकंड में है महाराजा रणजीत सिंह, थर्ड में है गुरु हरगोविंद एंड फोर्थ में है गुरु गोविंद सिंह। तो जो 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। एंड 20 नंबर है, 20 नंबर है डर्बी, डर्बी कप पे आपको एक कप का नाम दिया गया है, डर्बी कप निम्न में से किस खेल से संबंधित है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है A golf, B tennis, C rugby and D hockey. So जो डर्बी कप है वो रग्बी से संबंधित है। रग्बी, रग्बी में एक कप होता है डर्बी कप, ठीक। तो आप 20 का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। सो आज के लिए बस इतना ही। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं, the online education point से होगा, वहां पर हमें पीडीएफ जाकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। सो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।